आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग भर्तियों को लेकर के। तो दोस्तों, जो कोर्ट ने 16 नवंबर को आदेश जारी किया था कि भाई आप लोगों को तमाम जो याचिकाएं आई हैं उसके रिगार्डिंग जिन जिन मुद्दों को लेकर के याचिकाएँ लगाई गई हैं उनको सॉर्ट आउट करना है। और कोर्ट में जब चिकित्सा विभाग ने जवाब दिया कि भाई हम जो हैं तमाम जो चीज़ें हैं उन सब का जवाब देने वाले हैं, किस तरीके से हम काम करने वाले हैं। और मैंने परसों एक वीडियो डाली थी, कल भी एक वीडियो डाली थी और कल एक वीडियो डाली थी, उसमें पेंडिंग वाले लोग या फिर सॉरी होल्ड वाले लोग जो थे वो काफ़ी सारे बच्चों ने कमेंट किया। तो पहली बात तो आप लोग थोड़ा दिमाग लगा करके वीडियो देखा करें, ठीक है। कल जो बात बताई थी वो तमाम चीज़ों के लिए थी कि इकतीस जनवरी तक तमाम चीज़ों को सॉर्ट आउट कर लिया जाएगा और उसके बावजूद भी मूर्खतापूर्ण भरे कमेंट किए गए कि होल्ड वालों का क्या होगा। तो देखिए ऐसे पर्टिकुलर तो देखिए एक हज़ार सवाल आप लोगों के हो सकते हैं, हर बात को मैं बता भी नहीं सकता हूँ। कल बहुत ख़राब भी लगा कि सब कुछ बताने के बाद भी वही सवाल है कि क्या एएनएम की कट ऑफ बढ़ेगी। भाई वीडियो देखा करे पूरा, और जिनको नहीं देखना हो वो अनसब्सक्राइब ही कर सकते हैं इस चैनल, कोई भी ज़रूरत नहीं है भाई किसी भी तरीके की मुझे, ठीक है। क्योंकि जब पूरी मेहनत से वीडियो बनाई जाती है, तबीयत से वीडियो बनाई जाती है, उसके बावजूद भी वही सवाल होते हैं जो वीडियो में बता चुके होते हैं। ऐसे बेहुदा रील्स, बेहुदा चीज़ें तो आप लोग सोशल मीडिया पर घंटों देख लेते हो, घंटों से ज़्यादा तक देख लेते हो, ठीक है, लेकिन एक वीडियो नहीं देखा जाता पंद्रह सत्रह मिनट का या दस बारह मिनट का, उसको स्किप करके देखते हो और उसके बाद सवाल वही होते हैं कि क्या कट ऑफ बढ़ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। तो ऐसे बिल्कुल भी कमेंट ना करें, ठीक है। होल्ड का कल भी बताया था, उसके बावजूद भी कमेंट आ रखे हैं मूर्खतापूर्ण कि होल्ड वालों का क्या होगा। तो ऐसे भाई देखिए पर्टिकुलर सबका जवाब नहीं दिया जा सकता, भले कितने ही कमेंट आप लोग कर लो। और जो वीडियो में चीज़ बता चुका हूँ मैं उसके बारे में तो बिल्कुल भी ना पूछें, ठीक है। तो आप बात सुन लीजिए, जो कोर्ट में इन्होंने कहा था कि इकतीस जनवरी तक हम पेंडिंग जो अनुभव प्रमाण पत्र का पुनर्सत्यापन और तमाम वो चीज़ें जो अब तक इन भर्तियों की पेंडिंग है उनको हम 31 जनवरी तक सॉर्ट आउट कर लेंगे। तो दोस्तों उसी के लिए चिकित्सा और स्वास्थ्य विभाग ने एक आदेश जारी किया 22 नवंबर 2023 को, और इसमें बताया गया है कि नर्सिंग और पैरामेडिकल संवर्ग के पदों पर जो भर्ती 2023 में जारी की गई थी उनकी अंतरिम वरीयता सूची, प्रोविजनल मेरिट सूची पर विभिन्न ऑनलाइन परिवेदनाओं के माध्यम से प्राप्त प्रकरणों और विभिन्न प्रकरणों और माननीय न्यायालय में दायर याचिकाओं के दृष्टिगत। तो ये इन्होंने बताया कि जो प्रोविजनल लिस्ट के बाद जो चीज़ें की गई, परिवेदना लगाई गई, ठीक है, कोर्ट में कुछ मैटर्स गए, उसके तहत राज्य सरकार के पत्र दिनांक 25/4 यानी कि 25/4/2023 के द्वारा जो अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए गए थे उनके द्वारा पूर्व में जारी अनुभव प्रमाण पत्रों का पुनर्सत्यापन किए जाने हेतु संलग्न प्रपत्र अनुसार दिनांक 10/12/2023 तक समस्त आवश्यक मूल दस्तावेजों सहित उपस्थित होना है। यानी कि 10 दिसंबर तक संलग्न प्रपत्र के अनुसार जो सीएमएचओ या जो भी ऑथराइज अथॉरिटी हैं जिन्होंने बोनस अंकों के लिए एक्सपीरियंस बना करके दिया, सीएमएचओ ने दिया, जॉइंट डायरेक्टर ने दिया, मेडिकल कॉलेज के प्रिंसिपल ने दिया, या जो भी लोग थे, ठीक है, उन सबको बुलाया गया है 10 दिसंबर तक। क्या-क्या लेके जाना होगा उनको, अनुबंध, उपस्थिति विवरण, ठीक है, प्रेजेंट एब्सेंट जो बोलते हैं, वेतन का बिल, पीएफ कटौती, व्यावसायिक योग्यता प्रमाण पत्र, अनुभव प्रमाण पत्र संबंधी रिकॉर्ड, डिस्पैच रजिस्टर, अभ्यर्थी द्वारा किए गए कार्य का रिकॉर्ड, ठीक है। और ये सारे के सारे चीज़ें किनको करनी है, जो संबंधित जो अधिकारी हैं, जिनके लेटर से या जिनके सिग्नेचर से आपका अनुभव प्रमाण पत्र बना था, उनको ही जाना होगा। ये आपको कहीं नहीं जाना किसी को भी, ठीक है ना। कभी आप सोचे कि हमको जाना, आपको कहीं नहीं जाना। ये संबंधित सीएमएचओ, संबंधित प्रिंसिपल, ये तमाम वो लोग जो ऑथराइज थे एक एक्सपीरियंस को बनाने के लिए, उन सबको इतने रिकॉर्ड के साथ बुलाया गया है। और कहाँ पर बुलाया गया है? सीफू में। और क्या-क्या ध्यान रखना होगा, प्रमाण पत्र जारी करता स्वयं उपस्थित होवें, यानी कि जिन्होंने जारी किया उनको ही तलब किया गया है। दूसरा, पुनर्सत्यापन प्रमाण पत्र स्वयं अधिकृत अधिकारी द्वारा ही हस्ताक्षरित किया जाए, यानी कि जो एक्सपीरियंस ये लोग जांचेंगे उस पर जिसने पहले बना के दिया था वही अधिकारी के सिग्नेचर होंगे, हस्ताक्षरित मत का मतलब है सिग्नेचर उसके द्वारा वेरीफाई करे जाएंगे। नवगठित जिलों के अभ्यर्थियों के अनुभव प्रमाण पत्रों का पुनर्सत्यापन पूर्व के मूल जिलों के अधिकृत अधिकारी द्वारा ही किया जाएगा। यानी जो जिले बने थे 19 के बाद और 3 बने थे, खैर उनकी अधिसूचना तो जारी नहीं हो पाई थी, लेकिन जो नए जिले बनाए गए तो उन नए जिलों के लिए भी जो पुराने जो जिलों में शामिल थे सीएमएचओ, उनको ही ऑथराइज यहाँ पे किया गया। अनुभव अवधि की गणना भर्ती हेतु आवेदन भरने के दिनांक से एक दिवस पूर्व तक की ही की जानी है, यानी कि दोबारा से उस एक्सपीरियंस को बनाया जाएगा, पुनर्सत्यापित किया जाएगा, तमाम चीज़ें एक एक पॉइंट को सॉर्ट आउट किया जाएगा, देखा जाएगा। और इसमें बताया गया है कि भाई अनुभव अवधि की गणना हेतु पुनर्सत्यापन प्रमाण पत्र के बिंदु संख्या 8.4 व 8.5 को ध्यान में रखें। यदि अनुबंधित भुगतान दर के अनुसार एक माह में जितना भुगतान किया जाना था उतना भुगतान कर दिया है तो कार्य दिवस 26 होने पर उसे एक माह गिना जाएगा। ये कुछ इन्होंने बताया है दिनों के बारे में, किसमें कितने दिन गिनने हैं ये भी इन्होंने बताया है। अभ्यर्थी का अनुबंध जिस पद का है, यदि वह विज्ञापित पद से भिन्न है तो पुनर्सत्यापन प्रमाण पत्र के बिंदु संख्या 6.4 में स्पष्ट उल्लेख भी करना होगा। ये कुछ दिशा निर्देश हैं जो अनुभव जारी करने वाले अधिकारी हैं उनके लिए। यदि अनुभव प्रमाण पत्र माननीय न्यायालय विभिन्न विभागों के आदेशों से जारी किया गया तो उसका भी उल्लेख यहाँ पर करना होगा। याचिका का किसने लगाई थी, कौन से न्यायालय का आदेश है, कब आया था, रिट संख्या वगैरह सारा कुछ। यदि अनुबंधित पद पर संपादित कार्य भर्ती हेतु विज्ञापित पद के कार्य से भिन्न है तो इसका उल्लेख भी प्रमाण पत्र के पुनर्सत्यापन के बिंदु संख्या सात पॉइंट चार में करना होगा। ठीक है, ये भी यहाँ पर बताया गया है। यदि अभ्यर्थी द्वारा अनुबंधित किए जाने के समय राज्य के संबंधित काउंसिल में पंजीकृत नहीं था तो उसे पंजीकरण के अभाव में नियुक्ति दिए जाने का स्पष्ट कारण। ये उन लोगों के लिए है कि भाई ये भी कारण बताना होगा कि अगर उसके पास आरएनसी नहीं थी, फार्मेसी का नहीं था, पैरामेडिकल का रजिस्ट्रेशन नहीं था, तो आपने उन लोगों को उस वक्त पर ज्वाइनिंग क्यों दी थी? ठीक है, ये कारण यहाँ पर बताना होगा और इस कारण में फंसेंगे वो लोग जो संबंधित जो अभ्यर्थी हैं वो। ठीक है, कैसे फंसेंगे? बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि साहब मेरे पास तो फलाना प्रमाण पत्र नहीं है, ढिमकाना नहीं है, मैं पंद्रह दिन में बीस दिन में जमा करा दूंगी, करा दूंगा। अब अधिकारियों से तो पूछ लिया है कि तुमने पोस्टिंग क्यों दी, जब उसके पास नर्सिंग का रजिस्ट्रेशन नहीं था तो पोस्टिंग क्यों दी, उनको कारण बताना पड़ेगा। कारण में वो लोग लिखेंगे कि भाई इन्होंने एफिडेविट दिया था कि मैं पंद्रह दिन में, बीस दिन में, महीने में जमा करा दूंगी आरएनसी या जो भी पद पर वो लगे। और जब अगर सीएमएचओ यहाँ पर खुद नहीं फंसना चाहेगा या जो भी ऑथराइज अधिकारी तो खुद नहीं फंसना चाहेगा, वो आपका एफिडेविट निकाल करके तुरंत दे देगा। और एफिडेविट पर अगर आपने कोई चीज़ को क्लेम किया है, इसका मतलब है आप खुद जिम्मेदार। तो ऐसे बहुत सारे लोग फंसने वाले हैं निश्चित तौर पर जो विदाउट रजिस्ट्रेशन के नौकरी लग जाते हैं यूटीबी में, पीपीपी मोड पे कॉन्ट्रैक्ट के माध्यम से, और फिर पूरे उस समय का एक्सपीरियंस बनवा लेते हैं। तो इन्होंने पूछा है कि भाई ऐसा अगर किसी का तुमने बना करके दिया है, उसके पास जब रजिस्ट्रेशन नहीं था काम करने के लिए, तो आपने उसको नौकरी क्यों दी, उसका कारण बताना पड़ेगा। और किसी ने अगर उस वक्त पर एफिडेविट दिया था तो जो भी अधिकारी होगा, सीएमएचओ होगा, वो सारे के सारे आपका एफिडेविट दे देंगे कि साहब इन्होंने ये दिया था, हमने इसलिए दिया था। ठीक है, और ये सारे के सारे कितने अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए गए, किस ज़िले से, पदवार संख्या बतानी है, ये तमाम जो बातें ध्यान रखनी है, संबंधित सीएमएचओ को ध्यान रखनी है। यानी कि और अंतिम तिथि के बाद भी अगर किसी के संशोधन किए गए हैं कुछ, तो उनको भी उपलब्ध कराना होगा। तमाम चीज़ें, यानी कि एक्सपीरियंस को लेकर के अब रगड़ाई होने वाली है। ठीक है दोस्तों, वो इसलिए कि बहुत सारी याचिकाएँ गई, बहुत सारे ऐसे केसेज गए हैं, फर्जी लोगों ने बनवा लिया, फर्जी लोगों ने एक्सपीरियंस बना दिया, पैसा खाया अधिकारियों ने, बनाया सब कुछ, आप फंसने वाले हैं, ठीक है। तो फंसे, बिल्कुल फंसे, किसी के प्रति कोई हमदर्दी नहीं है, ना तो फर्जी बनवाने वालों के लिए, ना ही फर्जी बनाने वालों के लिए। फर्जी के लिए किसी के प्रति कोई हमदर्दी नहीं है। और मैं तो कहता हूँ कि अच्छे से जांच की जाए हर एक के एक्सपीरियंस की, ताकि फर्जी बाहर निकलें तो जेन्युइन जो कैंडिडेट्स हैं, सही जो अभ्यर्थी हैं, उनका चयन हो। तो दोस्तों ये 10 दिसंबर तक इनको बुलाया गया कि भाई कागज़, चिट्ठी पत्री जो भी है, तमाम चीज़ें आप लोगों को लेकर के जानी है, ठीक है। और मैं तो ये कहता हूँ कि एक और चीज़ इसमें की जानी चाहिए थी, वेतन बिल की तगह जगह जो संबंधित अभ्यर्थी था उसका बैंक स्टेटमेंट भी करवाया जाए कि उसकी सैलरी कब लग गिरी थी उसमें, ये भी बताया जाना चाहिए, ठीक है। वेतन बिल के साथ साथ संबंधित अभ्यर्थी का जो रिकॉर्ड जो है कि उसका बैंक में पैसा दिया गया, कैसे दिया गया, उनका वो भी बैंक स्टेटमेंट भी मांगना चाहिए ताकि पता चल सके किस तरीके से चीज़ें की गई थी फर्जी बनाने में। तो दोस्तों ये है और ये फॉर्मेट होगा पुनर्सत्यापन के तहत। ये आपको कुछ नहीं करना, ये सारा का सारा काम जो है सी एम एच ओ या जिन्होंने भी एक्सपीरियंस जारी किया उन अधिकारियों का है। अभ्यर्थी का नाम, आईडी क्रमांक सीफू द्वारा भरा जाएगा, जन्म दिनांक, ये सारा का सारा। और इसमें पूछेंगे कि भाई <clears throat> जो पहले के जारी अनुभव प्रमाण पत्र में कब से कब तक का बनाया गया, क्या क्या आपने चेंज किया, कार्य अनुभव, कार्यस्थल कहाँ कहाँ पे काम किया, संस्थान का प्रकार कैसा प्रकार था, ये सारी की सारी चीज़ें बतानी होंगी, ठीक है दोस्तों। ये सारा का सारा काम पुनर्सत्यापन है। तो देखिए यहाँ पर उपरोक्त पद पर संपादित की, किया गया कार्य संबंधित पर गोला लगाएं। यदि अनुबंधित पद पर संपादित कार्य इस भर्ती है तो विज्ञापित पद के कार्य से भिन्न है तो इसका विवरण लिखें। विज्ञापित पद का कार्य हाँ और ना में लिखना है। जॉब चार्ट से तुलना करनी है, जो जॉब का चार्ट है उससे तुलना करनी है। सी एच ओ का कार्य, अब ये विज्ञापित पद के समान था हाँ या ना, सी एच ए का कार्य हाँ या ना, अन्य कार्य जो भी है ये, ठीक है दोस्तों, किस तरीके से ये करा गया ये सारी तो आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से है ये पुनर्सत्यापन करना होगा। और कोविड के दौरान कार्यरत रहा रही जो भी है ये भी है दोस्तों। तो ये है, आप लोगों को इसमें कुछ नहीं करना, ये जांच रहे हैं एक्सपीरियंस को दोबारा से, ताकि जो अधिकारी हैं जिन्होंने पहले बना कर के दिया वो फिर से इस बात को वेरीफाई कर सकें कि फ़लाने नाम के व्यक्ति को हमने जो एक्सपीरियंस बना के दिया था वो रिकॉर्डली दोबारा पुनर्सत्यापन में भी सही पाया गया है, ठीक है। अब यहाँ पर जो लोग फर्जी होंगे <clears throat> उनका तो पहले सी एम एच ओ वगैरह खुद ही नहीं करने की ऐसी चीज़ें, क्योंकि अब अगर पुनर्सत्यापन में भी कोई फर्जी फिर से पाया जाता है तो फिर संबंधित अधिकारी को जेल हो सकती है और ऐसी शिकायतें फिर भी होंगी। अगर पुनर्सत्यापन के बाद भी कोई अभ्यर्थी फिर भी फर्जी रह जाता है तो फिर संबंधित अधिकारी जिम्मेदार होंगे और फर्जियों को कोई छोड़ता है नहीं, क्योंकि आजकल सोशल मीडिया का ज़माना है। बहुत सारे लोगों ने फर्जियों की लिस्ट तक दी थी शिप्रा मैडम को बना करके, इस प्रोविजनल लिस्ट में इस इस नाम के अभ्यर्थी फर्जी हैं विद प्रमाण के साथ, तभी जाकर के इतना क्लेश हुआ है पुनर्सत्यापन। अन्यथा तो भेड़ तो खेत को चरने चुकी थी, लेकिन कुछ अभ्यर्थी जिन्होंने अच्छा काम किया और इस चीज़ को आगे लेके गए और तब जाकर के चीज़ें हुई हैं कि साहब ये फलाना जो था फर्जी अनुभव प्रमाण पत्र वाला अभ्यर्थी और इसका प्रोविजनल लिस्ट में नाम आ गया। <clears throat> तो इस तरीके की जब चीज़ें हुई तो ये, और फिर कोर्ट में भी लोग चले गए प्रमाण के साथ, कोर्ट में भी कि यार इस तरीके से चीज़ें हुई हैं, तो कोर्ट से भी आदेश है कि तो बारीकी से जांच की जाए। अब ये बारीकी से जांच होगी, ठीक है, अब ये बारीकी से जांच होगी और फिर उसके बाद यहाँ पर इस पर किया जाएगा काम, ठीक है। तो ये जानकारी है साथियों, जो तमाम सी एम एच ओ हैं या जो भी अधिकृत अधिकारी हैं उन सबको बुलाया गया है भाई। ये 10 दिसंबर तक संलग्न कार्यक्रम अनुसार, तो कार्यक्रम तो इसमें संलग्न है नहीं, अलग से होगा, उनको भेज दिया होगा कब किसको कब जाना है और सारे के सारे एक्सपीरियंस लेके जाना। और ये तमाम जो चीज़ें हैं दोस्तों तमाम भर्तियों के लिए हैं, ठीक है ना, तमाम भर्तियों के लिए हैं। इन सबको बुलाया गया है, प्रतिलिपि सबको भेज दी गई है, ठीक है ना, प्रतिलिपि सबको भेज दी गई है कि भाई आपको आना है 10 दिसंबर तक और सारा का सारा सामान लेके आना है जांच करने का, जो भी कागज़ पत्री है उन सबको लेके जाना होगा और फिर से पुनर्सत्यापन करना होगा, फिर से पुनर्सत्यापन करना होगा। किनका होगा? जो लोग प्रोविजनल में थे, ठीक है दोस्तों। वेरीफाई <clears throat> सॉरी वेरिफिकेशन लिस्ट है उसका भी करेंगे ये लोग उसके आधार पर, और फिर उसके आधार पर ये सारी की सारी चीज़ें की जाएंगी दोस्तों, ठीक है ना। <clears throat> तो ये जानकारी थी आप सभी के लिए। फिलहाल के लिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगे वीडियो को शेयर कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।